Hello everyone, welcome back to my channel. And कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे और हम सब भी एकदम बढ़िया हैं। एंड आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं सुबह छः सिक्स ओ क्लॉक से और आज है डे मंडे और डेट है नाइनटीन नाइनटीन दिसंबर। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ देवांश के लिए लंच और सुबह सुबह बना रही हूँ मैं मेथी के पराठे। और मैंने ये रात मतलब जो मेथी का आटा होता है, मेथी काट के और आटे में मिक्स करके मतलब मेथी के पराठे बोल दो, मेथी के थेपले बोल दो, तो मैं बना रही हूँ। वो मैंने रात को ही मतलब लगा के रख दिया था, जब सोने जा रही थी तभी मैंने लगा के रख दिया था मेथी के पराठे। और इतने बीच में शिवांश भी जग के आ गया था, तो बस मैं उसको देखने गई थी। उसको बेडरूम से सोफे पे बिठाना पड़ता है लाके। <laughs> हाँ, तो बस यहाँ पे मेरे मतलब लंच बना दिया था और वो सॉस से ले जाएगा। हाँ, मुझे उसको मेथी के पराठे सॉस से ज़्यादा अच्छे लगते हैं, चिली सॉस और नॉर्मल टमाटो सॉस केचप से वो मिक्स करके खाता है, उसको अच्छे लगते हैं। हम सब तो दही से खाते हैं। और यहाँ पर ये कर रहा था नाश्ता और आज बहुत लेट हो गया था। ये सो के उठते नहीं है आजकल बच्चे, मैं तो बहुत परेशान हो गई हूँ, सुबह नहीं उठना चाहते। तो मैं इसको डांट लगा रही थी कि जल्दी चलो, और मैंने शिवांश भी तैयार करके बिठा दिया है कि जल्दी चलो, छोड़ने चलते हैं। तो बस यहाँ पे देवांश को तैयार वैयार करके मैं आज मतलब उसको छोड़ के आई थी। और आज वॉक नहीं की थी, तुरंत ही आ गई थी। सेवन ओ क्लॉक पे मैं आ गई थी घर पे। और इसके लिए बना रही थी मैं ओट्स, क्योंकि ये भूखा था, बोल रहा था मुझे भूख लग रही है, आप घर चलो जल्दी। फिर बस यहाँ पे इसके लिए ओट्स बनाए थे, अपने लिए चाय वगैरह बनाई थी, वो सब पी थी। तो बस इतने में हो गया था टाइम एट ओ क्लॉक या एट थर्टी हो गया था, इतना ही हो गया था, एग्जैक्ट तो टाइम नहीं पता। और फिर मैं यहाँ पे करने लग गई थी, बहुत दिनों से मेरा पेंडिंग काम, ये विंडो मुझे साफ करनी है। और मैंने दिवाली पे ही की थी, उसके बाद ये नहीं, ये हमेशा बंद रहती है ये विंडो, और मोस्टली कर्टेन्स लगे रहते हैं, इनफ नहीं, मतलब इस विंडो को खोलने की नीड ही नहीं होती। और यहाँ पे ये कर्टेन्स बेड के ऊपर आती हैं तो ये खोली भी नहीं जाती कभी भी। इसमें एक्स्ट्रा गेट है तो इससे क्या है कि इससे ये वो जरूरत नहीं पड़ती है विंडो खोलने की, हवा वगैरह गेट से आ जाती है, गेट खुला रहता है बालकनी वाला। तो बस यहाँ पे मैं रखती हूँ अपना पूरा घर का जो भी, मतलब ऐसा होता है ना कि जो सामान हमारे मतलब यूज में नहीं आ रहा है और यूज में आ सकता है कभी भी, उस टाइप का सामान मैं यहाँ पे रख देती हूँ। और ये बंद रहती है तो इसीलिए मतलब मैंने यहाँ पे ये सब चीजें रख रखी हैं। जैसे मुझे कभी छोटी मोटी चीजें होती है यूज में आनी है, और कुछ मतलब जो मेरे ये फर्नीचर हुआ था तो ये गत्ते वगैरह ये बच गए हैं तो वो मैंने फेंके नहीं है, कभी इन फ्यूचर यूज हो जाते हैं। जैसे कि एक गत्ते पे मैंने अभी गोवर्धन महाराज जी बना लिए थे, तो ये सब चीजें काम आ जाती हैं। फेंक दो तो फिर लगेगा कि अरे हमारे पास ये चीज नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ पे रख रखी है। और यहाँ दिखती नहीं है, कर्टेन्स लग जाता है तो बस उसकी मुझे साफ सफाई करनी थी। बहुत धूल हो गई थी यहाँ, धूल मिट्टी खूब आती है, तो दिवाली से नहीं हुई थी, मतलब डेली डेली नहीं करती मैं, एक दो महीने में ही करती हूँ, तो काफी गंदा हो गया था। तो बस यहाँ कार्टून्स में मैंने भर रखे हैं जो भी चीजें मतलब कभी इन फ्यूचर में आ जाएंगी यूज। और यहाँ पे ये बॉक्सेस है, ये जब मैंने गांधीधाम में बच्चों के उसके लिए लिया था, खिलौनों के लिए। तो ये बॉक्स अभी कुछ काम नहीं आ रहा है तो बस मैंने यहाँ इसमें भी कुछ कपड़े हैं, कुछ कुछ इस टाइप से जो भी मतलब मुझे यूज़ में नहीं है, वो सब चीज़ें रख रखी है। और देखो साफ़ सुथरे करके कितना अच्छा लग रहा था वो विंडो। मुझे पहले आपको मैं भूल गई थी वीडियो बनाना, पास से दिखाती तो आप देखते कि बहुत ज़्यादा धूल हो रखी थी। धूल ही थी और कुछ नहीं था, बस धूल हो रखी थी। और फिर मैं करने लग गई थी आज बेडशीट चेंज कर, करनी थी, लेकिन कल हो गया था बहुत ज़्यादा लेट, इसीलिए फिर मैंने सोचा आज ही कर देती हूँ। और आज मतलब ये विंडो मैंने इसीलिए भी साफ की कि मैं जब बेडशीट चेंज कर दूँगी तो बेड पे थोड़ा बहुत कचरा आ ही जाता है बेडशीट पे, और यहाँ पे मैं खड़े होके इस पे करूंगी, यहाँ पे विंडो मतलब साफ सफाई, धूल मिट्टी बेड की बेडशीट पे भी आएगी, इसलिए मैंने कहा अभी आ जाएगी तो चलेगा, लेकिन फिर बेडशीट चेंज हो जाएगी तो फिर बाद में नहीं करने का मन नहीं करता। और बहुत दिन से इसी इसी के कारण ये कुछ कुछ पेंडिंग हो रही थी कि कभी लेट हो जाती थी, कभी कुछ हो जाता था, कभी कुछ हो जाता था। लेकिन आज मैंने वॉक भी नहीं करके आई थी और कुछ जल्दी भी मतलब हो गया था कि सुबह सुबह मैंने जल्दी से चाय भी पी ली थी, इसको भी नाश्ता कब बना के खिला दिया था, तो मतलब मैं फ्री हो गई थी। और ये ड्यूटी है तो बस कुछ इतना हैवी काम नहीं था, इसीलिए मतलब मुझे लगा कि मैं उसको एकदम फिनिश कर ही देती हूँ ये काम। और फिर मैंने यहाँ पे उस बेडरूम की अपनी बेडशीट चेंज कर ली थी, इस रूम की भी बेडशीट चेंज कर रही थी। और ये मुझे बराबर परेशान करता है, परेशान क्या मतलब मेरे साथ ही रहेगा और अट्टी भी <laughs> नहीं देखता। और <laughs> जब मैं बेडशीट चेंज करती कर रही हूँ या बेड हिलाती हूँ या बेड पे ऐसे, तो ये मेरे आगे पीछे लगा रहता है, कुछ ना कुछ करता ही रहता है। तो यहाँ पे फिर आ गई थी मैं बेड हॉल में और इसकी करने लगी थी क्लीनिंग सोफे की। अभी मुझे सोफे कवर भी धोने हैं, लेकिन पेंडिंग करती जा रही हूँ मैं, कोई बात नहीं, चलेगा एक दिन दो दिन, तो इस टाइप से हो जाता है। बहुत ज्यादा मतलब एकदम होता है ना एक्सट्रीम गंदे, ऐसे नहीं हुए हैं, लेकिन हाँ थोड़े बहुत हो गए हैं गंदे। लेकिन अब सोच रही हूँ कि थोड़े दिन और निकल जाए तभी करूँ, सोच रही हूँ न्यू ईयर पे कर दूंगी। <laughs> हाँ यही सोच रही हूँ कि फिफ्टीन डेज और निकल जाए तो न्यू ईयर पे कर दूंगी तो अच्छा रहेगा। तो बस यहाँ पे फिर मतलब आज मैंने सोचा कि इसको भी मतलब आगे करके कॉर्नर में से भी कचरा वगैरह निकाल देती हूँ, क्योंकि थोड़े दिन नहीं रहो तो फिर मुझे कॉकरोच होने का डर लगता है। अभी तो मेरे घर में बिल्कुल भी कॉकरोच नहीं है, लेकिन बहुत छोटे छोटे वाले कॉकरोच होते हैं ना, बहुत ज्यादा छोटे छोटे वाले कॉकरोच, पता नहीं आप कितना भी वो कर लो साफ सफाई, कितना भी अच्छी तरह से रखो और कितनी भी मतलब कहीं ना कहीं से एक दो आ ही जाता है वो। <laughs> पता नहीं है यार, ये ऐसा नहीं है कि मेरे घर मेरे सबसे बात होती है, सबके ही ऐसा होता है। वो तो मतलब गांव हो, सिटी हो या कितनी, मेरा फोर्थ फ्लोर पे यहाँ तक आ जाते हैं, इवन फर्स्ट फ्लोर वालों को तो बहुत ज्यादा दिक्कत है। लेकिन आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि किस किस के घर इतने बहुत ज्यादा छोटे छोटे वाले कॉकरोच आते हैं। मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई हूँ, मतलब एक दो ही आता है, इतना ज्यादा नहीं होता है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि अरे यार ये कॉकरोच कहाँ से मिल गया। और देखो यहाँ पे ये फ्रिज में रखे थे हुए थे कॉर्न, तो ये फैला के भाग गया था। बहुत शैतानियां करता है, तो बस मेरा काम बढ़ाता है, फैला के भाग गया था और मैं छुप गया था। और फिर यहाँ इसको भी भूख लगाई थी, काम करते करते वो लेट हो ही जाता है। आपको लग रहा है कि इतनी जल्दी जल्दी हो जाता है, लेकिन बहुत टाइम लगता है। तो यहाँ पे फिर मैं इसको पिला रही थी दूध। मैंने कहा अब ये दूध पी ले। बच्चे खाना खाते पीते रहते हैं तो फिर फ्री हो जाता है। और मैं यहाँ फिर दूध पिला के इसको अपनी किचन क्लीन करने आई थी। आज मैंने सुबह सुबह किचन क्लीन नहीं की थी। तो फिर मैं बनाने लगी थी पराठे। मतलब नहाने के जस्ट बाद इसको बहुत ज़्यादा भूख लगती है और फिर ये मुझे पूजा नहीं करने देता है। फिर कहता है कुछ ना कुछ मुझे खाने के लिए दो और ये सब। तो इसीलिए मैंने इसके लिए दो पराठे बना के रख दिए थे। एक ये खा लेगा, एक मैं खा लूँगी। तो ये फिर यहाँ पे पराठे वगैरह बना के मैं एकदम क्लीन कर रही हूँ अपनी किचन, क्योंकि बस किचन रह गई है। उसके बाद लगाई थी मैंने झाड़ू। झाड़ू के बाद ये मैंने कल रात को धोए थे कपड़े मतलब मशीन लगाई थी तो कल शाम को सुखाए थे तो वो सूख गए थे। सुबह सुबह धूप आती है इवन रात में ही सूख जाते हैं तो बस मैंने सुबह निकाल लिए थे और उनको फोल्ड कर रही थी। झाड़ू वगैरह लगा ली थी हाँ मतलब झाड़ू वगैरह लगा ली थी, फिर करने लग गई थी मैं यहाँ पे अपने फर्नीचर की क्लीनिंग। मैंने बोला था, मैंने कहा पाँच छह दिन से मैंने की नहीं है क्लीनिंग फर्नीचर की, तो बस मैं यहाँ पे करने, और कॉलिन आ गया ये मैं अभी थोड़े दिन पहले ये डीमार्ट गए थे, उस दिन कॉलिन भी लेके आए थे, और ये लेके आए थे माइक्रोफाइबर के ये क्लोथ्स। इतने अच्छे क्लोथ्स हैं मेरी तरफ़ से सच मतलब बिल्कुल ही ज़्यादा। अगर आपके यहाँ पे आसपास मिल रहे हो, ऑनलाइन मिल रहे हो, तो आप डेफिनेटली इनको मंगा लो, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आपको किसी भी पेपर की किसी की भी नीड नहीं है। इवन आप कॉलिन भी यूज़ नहीं करो तो खाली पानी का स्प्रे से इस कपड़े से क्लीन कर दो ना, कोई भी, जैसे आपका फ्रिज हुआ, फर्नीचर हुआ, या आपकी स्लैब हुई, या कुछ भी, इतना अच्छा क्लीन होते हैं। मतलब मेरा तो एकदम पैसे वसूल हो गए। हालाँकि थोड़े से महँगे आते हैं, एक क्लॉथ पचास रुपए का पड़ता है, मतलब दो सौ रुपए के चार क्लोथ्स आए हैं। ये मैंने एक निकाला है फर्नीचर पोंछने के लिए। हाँ, एक जैसे कुछ आप इवन आपको बर्तन पोंछने के लिए भी करना है ना, तो बहुत ज्यादा अच्छा है ये, एकदम बहुत ही मेरे मुझे तो कि मतलब मैं कह रही थी कि अच्छा है मेरे पैसे। पहले मैं बोल रही थी कि अरे नहीं बहुत ज्यादा महँगे आए हैं या कुछ भी, मतलब ऐसा होता है ना कि यार एक छोटा सा मतलब हैंकी जैसा माइक्रोफाइबर का क्लॉथ वो भी पचास रुपए का, तो थोड़ा लगता है कि सफाई के लिए थोड़ा महँगा हो जाता है, लेकिन नहीं, बहुत ज्यादा अच्छे क्लोथ्स हैं ये। सफाई फर्नीचर तो इतना अच्छा साफ हो रहा था, मतलब सब कुछ, कांच भी, फर्नीचर भी, टीवी भी, फ्रिज भी, बहुत ज्यादा अच्छा साफ हो रहा था इससे। मतलब मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आए, मेरे लिए पैसे वसूल निकले इसके, तो मैं बहुत खुश हो गई थी कि चलो ये तो चीज काम की है। अगर ऐसा होता है कि अगर कोई भी चीज हम मतलब मंगाते हैं और हमें लगता है कि मतलब ये चीज थोड़ी महँगी है और वो चीज है ना उससे हमें फायदा हो रहा है, तो वो फिर उसके पैसे बिल्कुल भी लगते नहीं है कि हाँ हमारे मतलब इतने पैसे खर्च हुए, क्योंकि वो हमारे हमारे अकॉर्डिंग यूज में आ रही है वो चीज और हमें अच्छी भी लग रही है कि हाँ हमारी पसंद की है ये चीज। तो बस यहाँ पे मैंने पूरे घर का फर्नीचर क्लीन कर लिया था आज, पूरे घर का कंप्लीट। और आज मुझे बहुत ज्यादा लेट हो गया था, थोड़ा थोड़ा काम करते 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 हो ही जाता है। तो फिर यहाँ पे मैं अपनी ये इसकी भी क्लीनिंग करने लग गई थी आ, टेबल की, तो कॉलिन से पूरी साफ कर दी है। इसमें है ना डिजाइन बनी हुई है, तो उनमें भी बहुत छोट महीन सी डस्ट भर जाती है। तो बस आज मैंने पूरी ऊपर से नीचे तक बिल्कुल क्लीन कर दी थी।
और फिर यहाँ पे लगाने लग गई थी मैं पोछा। तो आज भी मैंने खड़े होके पोछा लगाया क्योंकि मैं बहुत थक गई थी। आज सुबह से काम करते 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 काफ़ी थक जाते हैं। हाँ थकान तो हो ही जाती है थोड़ी बहुत और बच्चों के साथ तो मतलब हो जाता है थोड़ा सा। हाँ कभी इनकी फरमाइशें सुनो, कभी कुछ करो, कभी कुछ करो तो बस यहाँ पे लगा रही हूँ मैं पोछा। और ये पोछा भी मेरा अच्छा निकला है। हालाँकि स्टार्टिंग में मुझे भी लगा था कि मतलब थोड़ा सा ये गाला का पोछा है। और हाँ ये क्लोथ्स भी मेरे गाला के थे। गाला के माइक्रोफाइबर क्लोथ्स मंगाए थे हाँ। तो ये भी पोछा मतलब आ, मुझे लगा था कि ये क्या है ये बस मेरे सोफे के नीचे नहीं जाता है।
चीनी वाला।
चीनी वाला दही पी लो। आपकी नोजी पे लग गया चीनी वाला दही तो। चल पहुँच लिया ठीक। हो गया। नहा धो के और मतलब इसको भी थोड़ा सा नहा नहला दिया था शिवांश को और इसको दे दिया था दही दही पी रहा है वो नाश्ता वास्ता कर रहा है और फिर मैं आ गई थी किचन में और बनाने लगी थी खाना क्योंकि बहुत लेट हो गया था ट्वेल्व ओ क्लॉक हो गया था नहाते नहाते और फिर देवांश का आने का भी टाइम हो जाता है। और फिर मैं यहाँ पे करने लगी थी तैयारी और ये कुछ मेरे पास रखे हैं मूली के पत्ते। हाँ तो उस दिन क्या मैं मूली लेके आई थी तो मूली तो मैंने बैगन और मूली की सब्ज़ी बना ली, लेकिन ये पत्ते रह गए थे तो मैंने ये फेंके नहीं थे। मैंने कहा कुछ यूज़ में तो लूँगी इनको, और मतलब होता है ना कि मतलब अब हालाँकि खराब हो जाते तो फेंक देती, अभी तक ठीक थे तो मैंने कहा इसकी सब्ज़ी बना देती हूँ। तो मूली आज मैं बना रही हूँ मूली आलू की भुजिया। हम्म अगर मूली भी होती है तो मूली भी कट जाती है और वैसे पत्तों की भी बन जाती है तो काफ़ी अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। और यहाँ पे फिर मैंने कर लिए हैं आलू बॉयल और फिर मैंने रख दी है वो भुजिया मतलब जो काटे थे पत्ते वो बॉईल करने के लिए। और इतने बीच में मैंने लगा दी थी मशीन कपड़ों की, क्योंकि बेडशीट वगैरह उतरी है और ये आ गया था देवांश यहाँ पे पढ़ के। और देखो आते ही ऐसे मतलब बस तूफ़ान मचाते हैं दोनों के दोनों आते ही, कपड़े चेंज नहीं करेगा, ये करेगा, बहुत तूफ़ान मचाएगा। आके मतलब इतना मस्ती में आता है कि इसके साथ इतना खेलेगा, ये भी वेट करता है शिवांश कि कब आएगा भाई, कब आएगा भाई। ऐसे मुझसे है ना सुबह से कम से कम पाँच छह बार पूछ लेता है कि कब आएगा भाई, और इसके साथ ये मस्ती कर रहा है। और मैं बोल रही हूँ कपड़े चेंज कर लो बेटा, कपड़े चेंज कर लो, मशीन लगी हुई है, मैं उनमें कपड़े तो भी डाल दूँगी तुम्हारे जो है। <laughs> लेकिन ये बच्चे मानते नहीं है बिल्कुल भी।
इतनी हँसी आती है, बहुत बच्चे नहीं मानते हैं। बच्चों के साथ कब दिन बीत जाता है पता भी नहीं चलता है। बस इन्हीं के काम, इन्हीं की शैतानियाँ, इन्हीं की झगड़े और ये सब चीजें करते करते कब सुबह से शाम हो जाती है बिल्कुल भी नहीं पता चलता है कि क्या है। बस बच्चों में <laughs> बच्चों के साथ ऐसा हो जाता है। और यहाँ पे फिर मैंने मेरे ये पत्ते भी बॉईल हो गए, तो इनको है ना इतनी अच्छी तरीके से निचोड़ लेना है। सबसे अच्छे मेन भुजिया में होता है कि सबसे मतलब बहुत अच्छी तरह निचोड़ना है। अगर आपका थोड़ा सा भी इसमें पानी रह गया ना तो वो टेस्ट ही नहीं आ पाता। तो मैंने बहुत अच्छी तरह से निचोड़ लिए थे पत्ते, मूली के पत्ते, और आलू को भी थोड़ा मैश कर लिया, मैश कर लिया था। यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ले लिया, उसमें डाल लिया है हींग और जीरा, फिर डाल देना है हल्दी और सारे मसाले डाला पाए हुए, लेकिन मुझे लगा था मेरी हल्दी जल ना जाए, इसलिए फिर मैंने ये आलू और ये जो है क्या बोल रहे हैं, मूली के पत्ते, हाँ, उनको मिक्स कर लिया था और उनके बस छौंक दिया है। उसके बाद डालने हैं इसमें मसाले और धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर। और मैं ऊपर से धनिया पाउडर इसलिए भी डाल लेती हूँ क्योंकि मैं जब धनिया पाउडर पीसती हूँ ना तब मैं भून के पीसती हूँ, तो इसको है ना आपको है ना तेल में भूनने की बहुत ज्यादा नीड नहीं होती है, इसलिए मेरा ऊपर से मैं धनिया पाउडर डालती हूँ तो चल जाता है। और फिर मैंने डाला है ये आमचूर पाउडर और फिर इसको भी खूब अच्छी तरीके से आ, मतलब मिक्स कर लेना। फिर डाल देना ये थोड़ा सा गरम मसाला, नमक डाल के बस हमारी तैयार है मतलब आलू और मेथी की, वो मेथी <laughs> नहीं सॉरी, हाँ, मूली की भुजिया। और यहाँ पे उसे देख के ना देवांश कह रहा था कि मैं नहीं खाऊँगा, लेकिन फिर तो बाद में इसको इतनी पसंद आई कि खूब खाई इसने। हाँ, तो बस आज लंच में था हमारा ये आलू आलू और मूली की भुजिया और पराठे थे। हाँ, सुबह पराठे बनाए थे, तो फिर मैंने नाश्ता नहीं किया था, तो फिर बस मैं सीधे लंच ही कर रही थी, लेट हो गया था इसलिए नाश्ता नहीं किया था। और बस यहाँ पे हम सब बैठ के कर रहे हैं लंच। और शिवांश ने तो पहले खा लिया तो वो तो नहीं खाएगा, वो खेलता घूम रहा है, मैं और देवांश खा रहे हैं खाना। तो बस ये था मेरा आज का छोटा मोटा व्लॉग। अगर व्लॉग पसंद आए तो लाइक जरूर करना एंड चैनल पे मेरे पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना। मिलती हूँ आपके एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care and Radhe Radhe, bye.